कोई में गिरने से महिला और छे वर्षी बच्ची की हुई मौत पिछोड़ था ना श्रेतर के मलहावनी गाउ में एक महिला अपनी छे वर्षी बेटी के साथ मलहावनी गाउ में एक वेक्ती के घर पर रह रही थी महिला का मानसिक संतुलन ठीक नहीं था महिला पिछले दो महिने से अपनी बेटी को लेकर भटक रही थी मलहावनी गाओं के एक वेक्ती को महिला रास्ते में मिली थी महिला और उसकी छे वर्षी बेटी को मलहावनी गाओं के वेक्ती ने अपने घर रख लिया है महिला पिछले दो महिने से मलहावनी गाउं में रह रही थी महिला बेटी के साथ कुए पर नहाने गई हुई थी अचानक से बेटी का पैर फिसल गया और वा कुए में गिर गई बेटी को बच्चाने के लिए महिला ने कुए में चलंग लगा दी जिसे महिला की कुए में डूबने से मौत हो गई ग्रामिडों ने पुलिस के इस बात की सूचना दी मौके पर पहुची पुलिस ने महीला की शप को कुए से निकाला लेकिन महीला की बेटी का पता नहीं चल पाया है आपको बता दे की पुलिस ने मृत्का की बेटी को आसपास तलाशा लेकिन वक कहीं नहीं मिली पुलिस ने जब कुवे का पानी निकल वाया तो बेटी का शब कुवे में मिल गया महिला के पहचान के लिए पुलिस ने सोचल मीडिया का सहारा लिया और महिला का पती और उसके परिवार वाले मौके पर पहुचे पुलिस ने मर्ग कायम कर मामले की विवेशना शुरू की, सचिन राज भट की पुलिस्ति में, रोटी जरूर जैंज में राज करवाया तो महिला के साथ बच्ची भी रहती थी, कितने साल की बच्ची थी? पांच छे साल की उमर क्या होगी तो यह महिला आपके पास कितने महिने से रह रही थी तो क्या मला क्या बीमारी थी उसको नहीं पास तो ऊसकी मला माला के बीच में संकरजी का मंदर है कि मैला कूगे में डली एक तो जाकर उसको देखा तो पता लगा कि यह दीन जाटों की पत्नी है उससे पूछ ताज की उसने बताया कि यह मुझे मिलुझा थि, रोण में भूकी प्यासी थी, तो मैने इसको खाना माना घलाया तो मेरे सातर रहने लगी थी, इसके बाद बच्ची के थालास की तो में दौनों भूक कहल ऊष्ट्रे पीम कराये गया बच्ची को सुवह रात में पुखा का पानी अधिक काची अजयारी